दिल्ली के मुख्यमंत्री आर्विन केज्रिवाल ने विधान सभा में सरकार के उपलब्धियां गिनवाई मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्ष के 65 साल के शासन के मुकाबले 8 साल में डबल विकास किया है अगले 2 साल में शहर की तस्वीर बदल देंगे और साथी डीजिपी पर तंज कस्ते हुए मुख्यमंत्री आर्विन केज्रिवाल ने कहा कि इस सृष्ट्री की रचना ही 2014 में डीजिपी ने कराई है मुक्यमंत्री ने कहा कि डिल्ली में पहले शिकशा का बुरा हाल था और अब डिल्ली मॉडल ने देश को एक उम्मीद दी है और अब आमाद्नी पार्टी के सरकार ने डिल्ली के तस्वीर बदल दी है दिल्ली में जनता को सब कुछ फ्री दिया जाता है, सब कुछ फ्री देकर भी सरकार का बजट फायदे में है पिछले आठ साल में 28 फ्लाइओवर बनाए गए 1950 से लेके 2015 तक 65 साल में दिल्ली में जितने काम किये गए 2015 से लेके 2023 तक पिछले आठ साल में जब से आम आदमी पार्टी की सरकार है उससे डबल काम पिछले आठ साल के अंदर किये गए पिछले आठ साल में हमने 28 फ्लाइओवर बनाए अगले दो तीन साल के अंदर हम 29 फ्लाइओवर और बनाने जा रहे हैं पिछले आठ साल के अंदर जितने बड़े स्तर के उपर दिल्ली में कच्ची कोलोनियों में पानी की पाइपलाइण डाली गई पांच हजार किलोमेटर से जादा बड़ी पानी की पाइपलाइण डाली गई जो कि मैं समझता हूँ गिनीज बुक ऑफ रेकॉर्ड में आना चाहिए किसी शहर के अंदर इतने बड़े स्तर के उपर पानी की पाइपलाइण डाली गई पहले दिल्ली में सीवर को ट्रीट करने की जितनी क्षमता थी उससे डबल क्षमता पिछले आठ साल के अंदर हमने क्रियेट किये चाहे बिजली हो चाहे पानी हो चाहे सीवर हो चाहे सडके हो पिछले आठ साल में उससे ज़्यादा काम किया गया जो 65 साल में किया गया दिल्ली में हमने शिक्षा और स्वास्त के खेतर में जो काम किये वो तो सब को पता है लेकिन इंफरस्रक्टर दिल्ली को नेक्स लेवल पे ले जाने के लिए दिल्ली को दुनिया के चुनिंदा शहरों में गिंती करवाने के लिए जो काम किये गए और अगले दो साल के अंदर दिल्ली को जहां हम ले जाने ले जाना चाहरे हैं और ले जाएंगे वो अपने आप में एतिहासिक है इस साल 21,000 करोड रुपए दिल्ली के इंफरसेक्चर पुश के लिए लगाए गए हैं और मैं समझता हूं कि अगले दो तीन स साल के अंदर आप दिल्ली को दुनिया के चुनिंदा शेहरों से कंपेर कर पाएंगे दिल्ली देश के लिए एक बहुत गौरफ का स्थान बनेगा कि सब कुछ हापी की कृपा है यह चांद यह सितारे यह आसमान यह धर्टी सब कुछ हापी की इस रिष्टी की रचना ही 2014 में हुई थी उसके पहले तो यह दुनिया हम लोग जो भी कांद करते हैं उनका नाम लेके शुरू करते हैं उन्हीं का नाम लेके तो सब कुछ हापी की कृपा है सबसे पहले मैं आप ही सब को नमन करता हूं दिल्ली मॉडल ने पूरे देश को एक उमीद दी है दिल्ली मॉडल ने यह दिखा दिया कि एक इमांदार सरकार क्या कर सकती है दिल्ली मॉडल ने दिखा दिया कि एक पढ़ी लिखी सरकार क्या कर सकती है दिल्ली मॉडल क्या है दिल्ली मॉडल है एक पढ़ी लिखी सरकार का मॉडल सबके विकास का मॉडल चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसल्मान हो चाहे सिक्ष हो चाहे इस धरम का हो चाहे इस जात का हो चाहे इस जात का हो चे गरीब हो, चे अमीर हो, चे बच्चा हो, चे बुड़ा हो, चे युवा हो, चे आदमी हो, चे औरत हो, हर एक के विकास का मॉडल और संपूरन विकास का मॉडल